हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Spirit Science Classes में। आज ये हमारा सेकंड लेक्चर है Force and Pressure चैप्टर का, जिसमें हम Force को एक्सप्लोर करेंगे, Force के बारे में कुछ डिटेल में जानेंगे कि अगर हम ऐसे Force लगाते हैं तो क्या होता है, अगर हम इस तरीके से Force लगाते हैं तो क्या होता है। तो चलिए देखते हैं वन बाय वन। बेटा यहाँ पे एक बच्चा है, ठीक है, आपके जैसा क्यूट बच्चा। इसको क्या करना है, ये जो बॉक्स है उसको इस डायरेक्शन में मूव कराना है। पर ये जो बच्चा है उसने अपनी पूरी ताकत लगा के ये जो बॉक्स है उसको पुश किया, पर ये जो बॉक्स है वो मूव नहीं हो रहा था। तो इसने क्या किया, अपने दोस्त को बुला लिया कि भाई यार तू आ जा, मेरे से ये जो बॉक्स है वो मूव नहीं हो रहा है, तो आजा दोनों मिलके एक ही डायरेक्शन में Force लगाते हैं, तब जाके मूव होगा ये, ठीक है। तो ये जो दोनों बच्चे हैं उन्होंने मिलके इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में Force लगाया, दोनों ने एक ही डायरेक्शन में Force लगाया, तब जाके ये जो बॉक्स है वो मूव हुआ। तो बेटा अगर हम एक ही डायरेक्शन में Force लगाते हैं तो जो Force है उनका एडिशन होता है। तो यहां पे जो रिजल्टेंट Force है एफ आर, वो कितना होगा, F one plus F two होगा, एफ टू और एफ वन के सम के बराबर होगा। तो जब जो Force है वो एक डायरेक्शन में लगता है तो उनका एडिशन होता है। अब इन दोनों बच्चों के बीच में कंपटीशन हुई कि चल यार आजा कंपटीशन करते हैं, तू सामने आजा मैं यहां पे रहता हूं। दोनों एक ऑपोजिट डायरेक्शन में Force को लगाते हैं, देखते हैं किसमें कितनी ताकत है, ठीक है। तो दोनों के बीच में क्या हुई, कंपटीशन हुई, बहुत तगड़ी कंपटीशन हुई। पर ये जो दोनों बच्चे थे उन्होंने इक्वल Force लगाया, दोनों ने F1 जितना Force लगाया ऑपोजिट डायरेक्शन में। ये जो बच्चा ए था उसने इस डायरेक्शन में Force लगाया और ये जो बच्चा बी था उसने इस डायरेक्शन में Force लगाया। तो दोनों ने अपोजिट डायरेक्शन में Force को अप्लाई किया और ये जो दोनों Force थे वो इक्वल Force थे F1, ठीक है। तो ये जो बॉक्स है वो मूव नहीं करेगा, वो वहीं के वहीं ही रहेगा। पर, पर बेटा ये जो बी वाला बच्चा था उसने क्या किया, ताकत लगाई, उसने बोला जय श्री राम और अपनी पूरी ताकत लगा दी इस डायरेक्शन में। तो क्या हुआ, तो क्या हुआ, ये जो बॉक्स है वो किस डायरेक्शन में मूव करेगा, ये जो बॉक्स है वो इस डायरेक्शन में मूव कर गया। तो बेटा इस एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं कि जब Force ऑपोजिट डायरेक्शन में लगते हैं तो Force का सब्ट्रैक्शन होता है।
तो जो रिजल्टेंट Force है एफ आर वो कितना होता है, F two minus F one जितना होता है, क्योंकि यहाँ पे जो एफ वन है वो ज्यादा है। तो एफ वन और एफ टू को जब हम सब्ट्रैक्शन करते हैं दोनों का तो हमें मिलता है रिजल्टेंट Force। अब आपने ये गेम जो है उसको तो खेली ही होगी, टग ऑफ वॉर हम सबने खेली है और मेरी तो बहुत फेवरेट है। तो यहाँ पे टीम ए है और ये टीम बी है। तो ये टीम ए और जो टीम बी है वो इस तरीके से रस्से को पकड़ के पुश कर, सॉरी पुश नहीं, क्या कहेंगे, पुल कर रहे हैं, क्योंकि वो अपनी तरफ Force लगा रहे हैं, तो क्या कहेंगे, पुल कर रहे हैं। तो दोनों टीमें इस तरीके से अपोजिट डायरेक्शन में क्या कर रही है, पुल कर रही है। ये जो टीम है वो इस डायरेक्शन में पुल कर रही है, ये टीम है वो इस डायरेक्शन में पुल कर रही है। तो बेटा जब Force है वो अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं तो क्या होता है उनके बीच में, सब्ट्रैक्शन होता है। तो इसमें क्या होगा, सब्ट्रैक्शन होगा। अगर ए का जो Force है वो ज्यादा होगा कंपेयर टू बी तो ए टीम जीत जाएगी, बी का ज्यादा होगा तो बी टीम जीत जाएगी, और ए और बी का दोनों का इक्वल होगा तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा, जो जहाँ पे था वहाँ पे ही रहेगा, कोई नहीं जीतेगा। तो बेटा इन जितने भी एग्जाम्पल थे उनसे हमें ये तीन स्टेटमेंट मिलते हैं, उसको हम देख लेते हैं अच्छे से कि forces acting in the same direction add, कि ऐसे फोर्सेस की जो सेम डायरेक्शन में लगते हैं, एक ही डायरेक्शन में लगते हैं, उनका एडिशन होता है। Forces acting in opposite direction subtract from one another, कि ऐसे फोर्सेस की जो अपोजिट डायरेक्शन में लगते हैं उनका सब्ट्रैक्शन होता है। और forces that can equal in size and opposite in direction results in no net force, कि ऐसे Force की जो अपोजिट डायरेक्शन में है और जिनकी जो वैल्यू है, जिनकी जो साइज है वो इक्वल है, तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा, नो नेट Force, Force नहीं लगेगा। नेट Force क्या होगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि, अ, ये जो जितना Force लगा रहे हैं उतना भी ये है और दोनों की जो डायरेक्शन है वो, वो अपोजिट है, तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा। तो ये तीन चीजें थी जिसके लिए हमने ये पूरी एग्जाम्पल से चीजों को समझा। अब बेटा आप कहेंगे कि सर आपने तो कह दिया कि पुश और पुल है उसे हम Force कहते हैं, पर सर एक्चुअली में Force क्या होता है, Force को हम किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पे एक इक्वेशन है F is equal to M A, जिसकी हेल्प से हम जो Force है उसको कैलकुलेट करते हैं। यहाँ पे ये जो F है is stand for Force, यहाँ पे जो M है वो स्टैंड करता है मास पे, और ये जो A है वो है एक्सेलरेशन।
तो ये जो मास है और ये जो एक्सेलरेशन है उनका मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो हमें Force मिलता है। अब आप कहेंगे कि सर ये मास क्या है? तो बेटा मास की डेफिनेशन कुछ इस तरीके से होती है, the amount of matter present into object is called its mass. कि किसी भी ऑब्जेक्ट में कितना अमाउंट ऑफ मैटर है उसे हम कहते हैं उसका मास। और एक्सेलरेशन किसको कहते हैं कि जब कोई ऑब्जेक्ट है वो मूव कर रहा है तो उसको उसका एक्सेलरेशन कहते हैं। तो जब इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन हम करते हैं तो हमें Force मिलता है। तो इस तरीके से जब हमारे पास मास और एक्सेलरेशन होते हैं तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करके हम Force को निकाल सकते हैं कि कितना Force हुआ। अब बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है Effect of Force, कि अगर हम किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर Force को अप्लाई करते हैं तो उस ऑब्जेक्ट में कौन से चेंजेस होते हैं। तो उस ऑब्जेक्ट की जो स्पीड है वो चेंज होती है, उसकी जो डायरेक्शन है वो भी चेंज हो सकती है और उसका जो शेप है वो भी चेंज हो सकता है। तो इन तीनों के बारे में हम अब सीक्वेंस में अच्छे से जानते हैं कि कैसे चेंज होती है चीजें। तो यहाँ पे ये जो बॉल है वो बॉल अभी यहाँ स्टेडी है, यहाँ से मैंने इस डायरेक्शन में क्या किया, इसको पुश किया, इस पे Force लगाया। तो पहले इसकी स्पीड क्या थी, जीरो थी। अब मैंने Force लगाया तो क्या हुई, स्पीड क्या हुई, इंक्रीज हुई। अब मैं क्या करता हूं कि जो बॉल है वो मूव कर रहा है उसको और ज्यादा Force लगाता हूं उसी डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन में ये मूव कर रहा है। तो दोनों Force का क्या होगा, अभी तो देखा एडिशन होगा, तो क्या होगा, बॉल जो है वो बहुत ज्यादा स्पीड से मूव करेगी। तो यहां पे ये Effect of Force में पहला एग्जाम्पल हमने देखा कि Force को अप्लाई करने से जो ऑब्जेक्ट है उसकी स्पीड जो है वो ज्यादा होती है, कम भी होती है। कम वाला एग्जाम्पल देखते हैं कि किस तरीके से कम होती है। यहां पे ये जो फुटबॉलर है वो ये जो बॉल है उसको इस डायरेक्शन में क्या कर रही है, किक कर रही है, और ये जो गोलकीपर है वो इस बॉल को, बॉल जिस डायरेक्शन में आ रहा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में उसको Force लगा रही है। तो क्या होगा Force लगाने से, इसने क्या किया, Force लगाया तो बॉल जो है उसकी स्पीड इंक्रीज हुई, गोलकीपर ने Force उसके अपोजिट डायरेक्शन में लगाया और जो बॉल है उसकी स्पीड क्या हुई, कम हो गई, बॉल जो है वो रुक गई। तो ये जो दो एग्जाम्पल थे बेटा वो थे Force लगाने से किस तरीके से जो ऑब्जेक्ट है उसकी स्पीड कम या ज्यादा होती है। अब ये एक और एग्जाम्पल से समझते हैं कि स्पीड फोर्स को अप्लाई करने से स्पीड कैसे चेंज होती है। तो बेटा ये जो खिलौना है वो इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ये बच्चे एंजॉय कर रहे हैं। अब ये जो अंकल जी थे पास में वो आए, उन्होंने क्या किया, जिस डायरेक्शन में ये मूव कर रहा था उसी डायरेक्शन में फोर्स लगाना शुरू किया इस तरीके से। तो दोनों फोर्स, पहले जो फोर्स लग रहा था वो और अंकल जी ने आके जो फोर्स लगाया वो, दोनों फोर्स का क्या हुआ, एडिशन हो गया। क्या हुआ, एडिशन हो गया, क्योंकि दोनों फोर्स एक ही डायरेक्शन में है तो एडिशन होगा। तो जो स्पीड है वो क्या हुआ, स्पीड इंक्रीज हो गई। तो बेटा इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो बॉल है उसकी स्पीड जो है और जो ऑब्जेक्ट है उसकी स्पीड कम होती है, ज़्यादा भी हो सकती है और बॉल जो है वो स्टॉप भी हो सकता है। तो ये दो स्टेटमेंट है, नोट कर लीजिए, जो एक्सप्लेन किया वो ही लिखा हुआ है, तो देख लेते हैं एक बार। If the force is applied in the direction opposite to the direction of motion, then it results in a decrease in the speed of the object. ये है उसका example. If the force applied on the object is in the direction of its motion, the speed of the object increase. ये है उसका एग्जाम्पल। अब हम देखते हैं बेटा कि जो फोर्स है उसको अप्लाई करने से ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन किस तरीके से चेंज होती है। ये आपकी टेक्स्ट बुक का एग्जाम्पल है। ये जो ए केस है उसमें हमने बॉल के ऊपर इस डायरेक्शन में फोर्स लगाया, बॉल इस डायरेक्शन में मूव कर रही है, तो यहाँ पे मैंने स्केल को रख दिया, स्केल को रख दिया, ठीक है, और यहाँ पे स्केल को रख दिया और अपोजिट डायरेक्शन में स्केल से इस तरीके से फोर्स लगाया। तो जो बॉल था वो क्या हुआ, ये जो स्केल है वहां पे ऐसे टकराया और इसकी जो डायरेक्शन है वो चेंज हो गई। तो यहाँ पे क्या होता था, मैंने फोर्स लगाया तो स्पीड इसकी इंक्रीज हुई, यहाँ से मैंने फोर्स लगाया तो क्या हुआ, इसकी जो है वो डायरेक्शन चेंज हो गई। तो हम कह सकते हैं कि फोर्स को अप्लाई करने से उसकी डायरेक्शन भी चेंज हो सकती है। इसको अब हम एक लाइव एग्जाम्पल से समझते हैं, हमारे इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल से समझते हैं कि ये जो वॉलीबॉल का जो गेम होता है उसमें यहां से यहां पे एक प्लेयर था, उसको नाम देते हैं प्लेयर वन, ठीक है, और ये जो है वो है प्लेयर टू। यहां जो प्लेयर वन है उसने इस तरीके से बॉल को मारा, ठीक है, तो वहां पे जो ओपोनेंट में जो प्लेयर दो था उसने, उसने इस तरीके से बॉल को, ठीक है, फोर्स दिया, पुश किया, तो जो बॉल है उसकी जो डायरेक्शन है वो क्या हुई, चेंज हो गई, कंप्लीटली क्या हुई, चेंज हो गई। देखिए यहां पे ये जो बॉल की जो डायरेक्शन है वो ये थी और यहां पे जाके वो क्या हुई, चेंज हो गई। तो बॉल की डायरेक्शन चेंज होती है फोर्स को अप्लाई करने से।
अब ये एक और एग्जाम्पल है क्रिकेट का एग्जाम्पल। यहाँ से जो बॉलर है उसने इस डायरेक्शन में बॉल को फेंका और ये जो बैट्समैन है उसने इस तरीके से बॉल को हिट किया, पुश किया, तो ये जो बॉल है उसकी जो डायरेक्शन है वो चेंज होके ये डायरेक्शन हो गई। तो प्रीवियस डायरेक्शन ये थी, फोर्स को अप्लाई करने से, हिटिंग करने से जो, अ, फोर्स, अ, जो बॉल की जो डायरेक्शन है वो क्या हुई, चेंज हो गई। तो इस तरीके से बॉल की डायरेक्शन चेंज हो गई फोर्स को अप्लाई करने से। Force can change the shape of an object, कि किसी भी चीज पे अगर हम फोर्स को अप्लाई करते हैं तो उसका जो शेप होता है वो भी चेंज हो सकता है। यहां पे कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, उन एग्जाम्पल को समझने से पहले हम एक इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल को देख लेते हैं प्रैक्टिकली। तो मेरे पास बेटा ये क्या है, मेरे पास ये है बलून। तो ये जो बलून है उसको हमने इस तरीके से दोनों पाम के बीच में मैंने रखा है। अभी इसका जो शेप है वो है स्पेरिकल शेप, ठीक है। ये जो शेप है वो इसका क्या है, स्पेरिकल शेप है, ठीक है। अगर मैं इसको अपने पाम के बीच में इस तरीके से रखता हूं और इसको मैं क्या करता हूं, फोर्स को अप्लाई करता हूं अपने दोनों हाथों से इस बलून पे, तो क्या ये जो बलून है उसकी जो स्पीड है वो इंक्रीज होती है, इसकी जो स्पीड है वो डिक्रीज होती है, या इस बलून की जो डायरेक्शन है वो चेंज होती है? नहीं बेटा, ये जो बॉल है उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं होती, उसका जो स्पीड है वो चेंज नहीं होती, स्पीड कम या ज्यादा नहीं होती, पर इसके शेप में चेंज आता है। तो ये थर्ड पॉइंट था कि किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर जब हम फोर्स को अप्लाई करते हैं तो उसका जो शेप है वो चेंज हो सकता है लाइक दिस। और अगर ज्यादा फोर्स दिया, ज्यादा फोर्स दिया तो इसका फो-, इसका जो शेप है वो कंप्लीटली चेंज हो जाएगा। और बहुत ज्यादा फोर्स देते हैं तो ये जो बलून है वो, अरे यार ये तो फट नहीं रहा है, ये बलून है, इसका शेप देखिए आप, ये देखिए, ये फोर्स देने से इसका शेप जो है वो कंप्लीटली चेंज हो जाता है, ठीक है बच्चा। तो ये है इस तरीके से जो शेप है वो चेंज होता है। एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। मेरे पास, मेरे पास ये एक बॉक्स है, ठीक है, आई हैव दिस बॉक्स। ये बॉक्स जो है उसको मैं क्या करता हूं, इस तरीके से पकड़ता हूं यहां दोनों के, दोनों पाम के बीच में, और इसको इस तरीके से फोर्स लगाता हूं। तो इसका शेप ये है, ये फोर्स लगाया, ठीक है, फोर्स लगाया तो क्या हुआ, इसका क्या हुआ, शेप जो है वो क्या हुआ, चेंज हो गया। पहले वो कुछ ऐसा था, अब ये ऐसा हो गया, तो शेप चेंज हुआ, ठीक है। इसकी जो स्पीड है वो कम या ज्यादा नहीं हुई इस केस में, इसका जो डायरेक्शन है वो चेंज नहीं हुई इस केस में, पर इसका जो शेप है वो चेंज हो गया।
ठीक है, तो अब हम देखते हैं आपकी जो टेक्स्ट बुक है उसमें कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, उन एग्जाम्पल्स को वन बाय वन देखते हैं कि फोर्स को अप्लाई करने से उनका जो शेप है उसमें किस तरीके से चेंज आता है। ये पहला एग्जाम्पल है डो का, कि जब हम रोटी बनाने के लिए जो गेहूँ होता है उसका जो आटा होता है उसका इस तरीके से डो बनाते हैं। तो जब हम डो के ऊपर इस तरीके से फोर्स लगाते हैं, ठीक है, तो क्या होता है, डो का जो स्टेट ऑफ मोशन है वो चेंज होता है। स्टेट ऑफ मोशन को हम इस तरीके से डिफाइन करते हैं कि उसकी स्पीड और जो डायरेक्शन है क्या वो चेंज होती है। ये जो डो है वो क्या भागने लगता है, उसकी स्पीड इंक्रीज होती है, डिक्रीज होती है, नहीं होती। उसकी जो डायरेक्शन है वो चेंज होती है, नहीं होती। तो यहाँ पे जो change in state of motion लिखा हुआ है उसमें हम क्या लिखेंगे, नो पे टिक करेंगे, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं होता, स्पीड और जो डायरेक्शन है वो चेंज नहीं होती। चेंज इन शेप, क्या इसका शेप चेंज होता है? जी हाँ, इसका जो शेप है वो चेंज होता है। सेकंड एग्जाम्पल है बाइसिकल की जो सीट होती है, जब हम उस पर बैठते हैं तो क्या उसका स्टेट ऑफ मोशन चेंज होता है? नहीं होती। उसका जो शेप है वो चेंज होता है? यस, उसका शेप चेंज होता है। जब वो ऊपर बैठते हैं तो वो कंप्रेस होता है, उसकी जो शेप है वो क्या होती है, चेंज होता है। तो बेटा यहाँ पे इस एग्जाम्पल में हमारे पास ये है वो है हुक, ठीक है। अब ये मेरे पास जो रबर बैंड है, ये रबर बैंड जो है मेरे पास आप देख सकते हो, ये छोटा सा रबर बैंड है। इस रबर बैंड को मेरे पास हुक नहीं है, पर मेरे ये जो हाथ है उसको आप, मेरी जो ये फिंगर है उसको आप हुक समझ लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से इसको मैं हुक पे इसको फंसा देता हूं और इसको नीचे की तरफ फोर्स लगाता हूं लाइक दिस, ठीक है। इसको, इसको अच्छे से दिखा, इसको नीचे की तरफ इस तरीके से फोर्स को अप्लाई करता हूं मैं। तो क्या होता है, इसकी स्पीड कम या ज्यादा होती है, इसकी जो स्पीड है वो कम या ज्यादा होती है? बेटा नहीं। स्पीड हम कब कहेंगे कि जो उसका जो प्लेस है उसको छोड़ के वो कोई और प्लेस पे जाता है, तब हम कहते हैं उसकी स्पीड इंक्रीज हुई या डिक्रीज हुई। पर यहां पे तो वो उसी प्लेस पे है जहां पे हमने इसको हुक में लगाया था, ये वहां पर ही है। इसका जो है वो शेप चेंज होता है लाइक दिस फोर्स को अप्लाई करने से। ओके, तो यहां पर भी सिमिलर केस होगा। Change in state of motion, no. Change in shape, yes. अब हम देखते हैं ये है बुक्स, ठीक है। यहां पे हम बुक्स को ले लेते हैं दोनों साइड पे, और ये जो स्केल है उसको यहां पे इस तरीके से रखते हैं, और यहां पे और यहाँ पे हम कोई भारी चीज को रख देते हैं तो बेटा क्या होगा? तो बेटा क्या होगा? ये जो स्केल है उसका जो मोशन है वो चेंज होगा, उसका जो मोशन है उसकी जो स्पीड या डायरेक्शन है वो चेंज होगी? नहीं होगी। पर उसका शेप चेंज होगा? यस, उसका शेप चेंज होगा। ये जो स्केल कुछ इस तरीके से है, यहाँ पे दोनों साइड पे बुक्स है, यहाँ पे हम कोई भारी चीज को रखते हैं तो ये जो स्केल है उसका जो शेप है वो ऐसा हो जाएगा, ठीक है, कुछ ऐसा हो जाएगा उसका शेप। तो शेप में चेंज आता है। An object can not move by itself, कोई भी ऑब्जेक्ट अपने आप मूव नहीं करता। It can not change speed, वो अपनी स्पीड चेंज नहीं करता, उसकी जो डायरेक्शन है वो भी चेंज नहीं होती, उसका जो शेप है वो ऐसे ही चेंज नहीं होता। पर किसी भी चीज पे फोर्स को अप्लाई करते हैं तो उससे उसकी जो स्पीड है वो चेंज हो सकती है, उसका जो शेप है वो भी चेंज हो सकता है और उसकी जो डायरेक्शन है वो भी चेंज हो सकती है। और एक और क्वेश्चन पूछना चाहता हूं आपसे कि क्या फोर्स अप्लाई करने से ये तीनों चीजें एक साथ हो सकती है? हो सकती है एक साथ? जी हाँ, ये तीनों चीजें सिंगल सिंगल भी हो सकती है कि सिर्फ स्पीड चेंज हुई, कम या ज्यादा हुई, सिर्फ डायरेक्शन चेंज हुई और सिर्फ शेप चेंज हुआ, या तीनों चेंज हुए। क्योंकि जो बॉल आ रही है उसको मैं बैट से इस तरीके से फोर्स लगाता हूं तो उसकी स्पीड इंक्रीज होती है, क्योंकि यहां पे मैंने कितना फोर्स लगाया उस पर डिपेंड रहता है। बैट से मैंने अगर ज्यादा फोर्स लगाया तो उसकी स्पीड इंक्रीज हुई, और जो बॉल है उसको मैं ज्यादा हीट देता हूं तो उससे क्या होता है, बॉल की जो शेप है वो हीट दे, मतलब कि, अ, हिटिंग करने से, जो फोर्स देने से उसकी जो शेप है वो भी चेंज होता है, ठीक है, और उसकी डायरेक्शन भी चेंज होती है। तो ये एक ही एग्जाम्पल में ये तीनों चीजें होती है। तो फोर्स लगाने से बेटा बेसिकली ये तीन चीजें होती है, सेपरेट भी होता है और तीनों एक साथ भी हो सकती है, ठीक है। So thank you so much बच्चों, हमारे साथ बने रहिए Spirit Science Classes में। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में बहुत जल्दी, तब तक के लिए खुश रहिए, हमारे साथ बने रहिए Spirit Science Classes में, मिलते रहिए, रिवीजन करते रहिए अच्छे से, अ, वीडियोस देखते रहिए और पढ़ते रहिए, अच्छे मार्क्स को गेन कीजिए, कंसेप्ट को क्लियर कीजिए। Thank you so much.